नमस्कार जी मीरिया मैं आपका स्वागत है मैं हूँ दीनेश शर्मा डारेक्ट विद दीनेश मैं इस बार मेरे साथ हैं हिमाचल परदेश बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष सुरेश भारद्वाजी जो की विधायक भी है राजधानी शिमला के और चात्र राजनीती से ही व भारती युवा मोर्चा और ये कहा जाए कि छात्र राजनीती से ही वो राजनीती उन्होंने शुरू कर दी थी भारद्वाजी सुरेश भारद्वाजी आपका बहुत-बहुत स्वागत है जी मीरियम है बहुत धन्यवाद तिनेश जी आप शिमला आ जाते तो ज्यादा अच्छा होता जी जरूर आएंगे सुरेश जी सबसे पहले मेरा सीधा सवाल आप से क्या भारतिय जंता पार्टी जो साथ महीने बाद हिमाचल में दंगल होने वाला है उसके लिए तियार है कमर कसली है भा बिल्कुल तयार है और इस वार तो हम प्रारंब से ही त्यार थे जब भी विदान सभा का चुनाब होगा हमने इस चित्रोप से त्यार भी मिलेंगे और जीतेंगे भी किन मुद्दू को लेकर जो भारती जंता पार्टी है वो इस दंगल में उतरेगी जो पिछला चार वर्ष्टों का कारेकाल बरतमान मुख्यमंत्री के नेत्रितों में जो कांग्रेस सरकार है जे वो मैं समझता हूँ कि पूरी तरह से असफल सरकार कही जाएगी क्योंकि मानिया मुख्यमंत्री जी स्वैम CBI और ED के चकर में फस गए जिसके कारण उनका पूरा दिमाग जो है वो उसी तरफ लगा रहता है और हिमाचर प्रदेश की समस्याओं को देखने के लिए या उनको समझने के लिए या उसका निदान करने के लिए उनके बाद समये ही नहीं है इसलिए उन्होंने कुछ जो है वो रिटायड और टायड लोग जो है वो अपने इर्दगिर्द बिठा रखे हैं उनके सहारे वो सरकार चला रहे हैं और पिछले चार वर्षों में पूरी तरह से विकास कारे जो है वो बंद पड़ा है आप सटकों की हालत देख सकते हैं इसी प्रकार से जो है कोई नया प्रजेक्ट हिमाचर प्रदेश में नहीं आ रहा है इन्वेस्टर्स जो है वो शिमला और हिमाचर प्रदेश से कत्रा रहे हैं तो यह सारे ऐसे मुद्दे हैं उन्होंने पिछले अपने विधान सभा का जब चुनाब लड़ा था तो बहुत सार वाइदे किये थे वो वाइदे पूरे नहीं किये हैं इसलिए यह सारे मुद्दे हैं जिनको लेकर के भारतिय जनता पार्टी जो है वो चुनाब में जाएगी ब्रश्टा चार भी एक बहुत बड़ा मुद्दा इस वार के चुनाब में रहने वाला है सुरेज जी आपने कहा कि मुख्यमंत्री जो है अपने मामलों में केसिस में जो है वो फसे रहे लेकिन सरकार मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री ये कहा जाए कि मंत्री और पार्टी ये आरोप लगा रही है कि जो ये केसिस है ये भारतिय जनता पार्टी एंडिय की जो सरकार ह उन्होंने मुख्यमंत्री के खिलाफ शडियंत रचा है उनको इस इन केसिस में जो है उलजाया है देखे मैं समझता हूँ कि ये गलत आरोप लगा रहे हैं क्योंकि मानियम मुख्यमंत्री जी पिछली सरकार में केंदर में स्टील मिनिस्टर थे उसी समय उनके खिलाफ ये सारे आरोप लगे थे और इसलिए यूपिय सरकार में इनका विभाग बदल करके जो है वो लगू उद्योग विभाग इनको दे दिया गया था इंसिग्निफिकेट सब विभाग इनके पास था और उसके बाद वो विभाग भी लेकर के जो है मंत्री मंडल से जो है वो बहार हो गए थे इसलिए उसी वक्त ये केसीज भी बने थे सीवी आई ने उसी बत केस जो है वो मना रखे थे जैं हां उसमाए यूपईय सरकार ने इनको जो है वो एक्स्पिडाइट नहीं किया था और बंद कर रखा था चान भी नहीं हो पारी थी जैंडे सरकार के समय भी प्रारंभा में इस पर जो है वो करके त्यार है लेकिन कोट में कैसीज हैं इस कारण से वो कोट जो आदाकिल नहीं हो रही लेकिन एक बात स्वष्ट है कि जिस आधार पर कैसीज बने हैं इनका जो वो अजेंट है LIC का अजेंट है आनन सिंग चोहान वो पिछले 6-7 महिनों से जेल में है चार शीट दौनों की खिलाफ एक ही जैसी है एक ही चारशीट के आधार पर बने हैं मतलब मनीम जो है आज अंदर है और लाला बाहर है इस तरह की स्थिती जो है आज हो रही है तो यह मैं समझता हूं अमिर पहदर सिंग जी जो बोल रहे हैं गलत बोल रहे हैं इसमें किसी प्रकार से NDA सरकार का तमाम जो केंदर की एजनसिया हैं वो मुख्य मंत्री के खिलाफ शर्यंत्र के तहट जो है इन यह कहा जाए कि यह मामले बनाए गए और उसमें जांच किये गए उनके खिलाफ ने देखिए जैसे मैंने शुरू का में कहा है कि यह केसी जो है वो यूपी सरकार के समय के हैं जे यूपी सरकार ने इनको इन्वेस्टिकेशन बंद कर रखी थी अब इन्वेस्टिकेशन प्रारम हुई है जे और साथ ही इनके खिलाफ जो केसी बने वो निराधार नहीं है जे कोट की स्कृूटरी मैंने कहा है कि इनका जो मुनिम था जिसके आधार पर वो केसित बने थे जे वो उसके छिलाफ केस वही है जो तो आप कहरे हैं कि तथ्यों के अधार पर जो है एविडेंस के अधार पर जो है केसे जो है नामले बनाएगे जो है जमानत पर भी कोट जो है वो पूरा विचार करती है और कोट ने दो तीन बार उनकी जमानते जो है और रिजक्ट की है इसका मतलब है कि केसी ठीक बने हैं और उस आधार पर जो है वो हम यह नहीं कह सकते के वलमात एडी या सीबियाई जो है वो राजनितिक आधार पर बेर बदर सिंजी के खिलाब कोई केस बना रही है जे आपने कहा कि सडको का मामला और बरहष्टाचार का मामला उन सब तमाम मुद्दो को लेकर जो है भारतिय जनता पार्टी हिमाचल परदेश में जो साथ महीने बाद चुनावी दंगल होगा उसमें उतरेगी लेकिन मु अंगरे सरकार का कारेकाल हिमाचल में रहा है उसमें तमाम जो वादे उनके मैनिफेस्टों में थे उनको असी प्रतिशत उन्होंने पूरा किया है देखे एक तरफ तो मुख्या मंत्री जी ये कहते हैं कि जो मैनिफेस्टों बनाया वो जो लोग थे वो जूनियर लोग थे या जिनको सरकार की समझ नहीं थी उन्होंने वो मैनिफेस्टों बनाया जे इसलिए मैं एनेंप्लियमेंट एलाउंस जो उन्होंने गोशित किया ह उसको लागुन नहीं कर सकता जे और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि यह मैनिफेस्टो मेरी सरकार का पॉलिशी डॉकुमेंट है जे अब पॉलिशी डॉकुमेंट ये बात ठीक है या दूसरी बात ठीक है जे तो पहले मुक्षमंत्री से जानना पड़ेगा जे फिर इनके मंत्र पॉलिशी जो है वो स्वेमेव जी एस बाली जी ने ये मुद्दा उठाया कि हम यह हमारे मैनिफेस्टो में यह हमने सबसे बड़ा मुद्दा था अनेम्पलियर्मेंट अलाउंस का जिसके आधार पर पिछली बार इनकी सरकार बन पाई थी जे वरना जो है शायद सरकार न दे यह नहीं सकते हैं क्यों कि चालीस अजार क्रोड से अधिक का करजा हिमाचर प्रदेश पर पहली है और यह जुनियर जो है वो अंगड़ लोगों ने जिनको सरकार की समझ नहीं है उन्होंने यह मैनिफेस्टों बनाया है या तो इनकी यह नूरा कुष्टी है आपस में जानबूश करके जो है वो इस प्रकार की मांग उठवा दी और फिर यह कुछ इस तरह की कोशिश करके के हम हिमाचर प्रदेश में फिर से सरकार बनाने के लिए जो है वो लोगों को गुमरह कर सकें तो यह मिल जूल करके यह कर रहे हैं अनिया था एक कैमिनेट मिनिस्टर जो है वह इस तरह की बात करे और वह फिर भी बीरंटर सीखि के कैमिनेट में रहे हैं यह बहुत कंट्राजिक्टिटरी है जो लगता है कि बिसमें ज है श है वह हुआज कल जान बूश कर के कांगर्स के लो Ek जो है वह वो कोशिश कर रहे हैं कि इस परकार की स्थिती उत्प कर देंगे या इनकी पार्टी जो है वो जो इन्होंने manifesto सुरेच जी आपको लगता है वादा किलाफी हो रही है वादा जो manifesto मैं किया गया था युवाओं से बेरोजगारी भत्ता देने का वो सरकार जो है उससे कही ना कही दूर भागती हुई नजर आ रही है आपको देखे चार साल से अधिका समय हो गया है सरकार को ने अने अम्पुलोइमेंट अलाउंस देंगे हम यह कोई ऐसा वादा नहीं है जो पांच साल के अंत में जो है वो पूरा किया जाए जब तक आपकी सरकार है आपको तुरन्त आकर के इस प्रकार के वादे को पूरा करना होता है तो साड़े चार साल के लगबक समय हो चुका है अभी तक तो इन्हों नी ये वादा पूरा निं किया और अब इनकी आपस की ये पर बादा खलापी हो रही है यह वाहों के साथ जे सुरे जी भारतिय जनता पार्टी का चेहरा कौन होगा कॉंग्रेस कहती है कि उन में जो है कॉंग्रेस में जो है चेहरे को लेकर कोई दिक्कत नहीं है स्पाष्ट है मुख्यमंत्री वीर भद सिंग जो है कमांड इस पर फैसला करेगा देखे पहले तो दिनेश जी मैं आपको बताओं कि जो कांग्रेस के लोग अगर कुछ कह रहे हैं कि बीर बदर सिंग जी ही चेहरा होंगे जे मुझे लगता है कि यही बात जो है वो जो आजकल इनकी कुष्टी चल रही है उससे ठीक नहीं लगत क्योंकि जी एस बाली कैबिनेट में मनिस्टर हों और वो एक ऐसी बात जिसको मुक्ष्ण मंत्री ना चाहते हों उसको सारवजनिक रूप से जो हैं उठाएं जे मुक्ष्ण मंत्री एक डिसीजन धर्मचाला के राजधानी का जो हैं लें और उसके उपर भी स्वाल संगठन है वो प्रेशराइज कर रहा है मुक्ष्ण मंतरी के मना करने के बाप जूद भी के इस वीशे को पर यह वाईदा यह वो पूरा किया जाये हो समझते हैं कि कांग्रेस का संगठन है बात महीं इनके बहुत सारे मंत्री ना चाहिए पारत-पार्टीम आसर進 न्या बा ये नियम है वर्तमान में प्रोफेसर प्रेमकुमार धुमल जी नेता प्रतिपक्ष है और पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं आज प्रदेश में भारतिय जनता पार्टी का चेरा है तो जब तक पार्लियमेंटरी बोर्ड अन्यथा निरने नहीं लेता है कि किसी नए व्यक्ति को कमान सौपनी है तब तक प्रोफेसर प्रेमकुमार धुमल जी पार्टी के नेता है जी चुनाव में भी वही होंगे चुनावी दंगल में भी नेता होंगे वही चेहरा होंगे मुख्यमंत्री पद के दावेदार होंगे देखे दावेदार तो निश्चित रूप से वो होंगे क्योंकि वो निता पृत्पक्ष हैं लेकिन वो ही चेहरा होंगे ये डिसाइड करने का अधिकार मुझे नहीं है ये तो भारतिया जनता पार्टिय का जो राश्क्रिय नेत्रित तो है और शेश रूप से जो पारलिमें देखे मैं समझता हूँ मेरी नीजी राय तो वही है जो पार्टी का पार्लियमेंटरी बोर्ड कहेगा क्योंकि पार्लियमेंटरी बोर्ड जो है वो नीजी राय नहीं पूछता है जब चुनाब हो जाते हैं उसके बाद विधायक चुने जाते हैं तब तो पूछा जाएगा लेकिन उससे पहले नीच पूछा जाता है तो इससे मैं समझता हूँ कि हमारे केंद्रिय नेत्रित्व को डिसाइड करने दीजिए इसको लेकिन क्या चेहरा अगर सामने हो लोगों के सामने जनता के सामने हो तो इसका फाइदा होता है? हाँ ज्यादा तर जो होता है लेकिन यह आविशक में नहीं है यहां पर पार्टी का जो केंद्रिय नेत्रित्व है वो डिसाइड करता है और ऐसा ही पहले कांग्रेस में भी हुआ करता था वहां पर जब चुनाब हो जाते थे उसके बाद ही मुख्यमंत्री जो है वो चुना जाता था तो भार्टे जनता पार्टी में चेहरा सामने हो तो कई बार जो है वो ठीक रहता है कि उसके कारण जो है वो अपनी इसाब से जो है वो कंपैन या सारी स्थितियों जो है बनाता है लेकिन केंद्रिय नेत्रित्व जो है वो अगर और फिर ना चेहरे के भी जो है करे by लगता है कि यह यह कोलेक्टिव लीडर्शिप सब जो हैं वह काम करते है academia और उसके आधार पर मुद्धों के नदार पर केडर के आधार और अपनी जो है वह च्वी के आधार पर पार्टी जीतत हैं जी है उसके बाद पार्लियमेंटरी बोर्ड किसी को भी नेताता है कर सकता है जे ऐसी भी चर्चा है सुरेज जी की पांच राज्यों में विधान सभा चुनाओं के बाद स्वास्ते मंत्री जेपी नड़्डा को जो है वो हिमाचल परदेश बीजेपी की कमान दी जा सकती है देखे मैंने जहा है कि भारत्य जनता पार्टी में पार्लियमेंटरी बोर्ड जो डिसाइड करेगा राश्ट्रिय नेतिर्त्र जो डिसाइड करेगा वो नीचे तक सभी जो कारे करता है बूथ लेबल तक वो उसको सभीकार करेंगी जे जगतपरकास नड़्डा जी भारत्य चार शीट जो है भारत्य जनता पार्टी ने सरकार के खिलाब रनाई थी सरकार और मुख्यमंत्री की तरफ से मंत्रियों की तरफ से ये कहा जा रहा कि वो जो चार्शीट है वो डस्ट बिन में डायलने के लाइक है उसमें कोई तथ्य नहीं है कोई एविडेंस नहीं है और ये जो है सरकार की तरफ से सरकार के मंत्री की तरफ से मुख्यमंत्री की तर है कि एगे जमित या डो刑नी केंजयकंग में किसी और केंजरी ऐजंसी से करें। या आप Judicial Commission बनाएं देखेना ये सारे के सारे जो एक्सौ फो मिशन और कमिशन है वो चार सीट में किये हैं और आज वास्ता में प्रुदेश में बरश्टा चार का ही बोलबाला है माफियाओं का बोलबाला है यहां पर जो है चाहे लॉएंड आजर है यहां पर विकास के काम है उन सब में माफियाज काम कर रहे हैं खनान के ख्षेतर में हो नशा के ख्षेतर में तो स्वेम पंजाब हाई कोट में एफ़ीडेविट के द्वारा गया है जो नशा पंजाब में भी जा रहा है वह हिमचल से जा पर दालने वाली बात है तो फिर यह डरेवे क्यों थे जब चाहें तो यह कर सकते हैं अगर प्रूब होगा तो ठीक है नहीं प्रूब होगा तो हम गलत सावित हो जाएंगे जे आपने कहा कि माफिया राज कॉंग्रिस की तरफ से कहा जाता है सरकार की तरफ से कहा जाता है जो माफिया राज के जो बात वो भारतिय जनता पार्टी की जब सरकार थी तो उन्होंने state for sale ये नारा दिया था सत्ता में आने से पहले इसी को भारतिय जनता पार्टी ने जो है कौपी किया है चुराया है देखें उन्होंने जो है वो विरोधी पक्ष में कुछ बोलना हो तो कांगरस से कोई चीज चुराने की हमको आपशकता ही नहीं है क्योंकि हम विपक्ष का काम जो है इनसे ज्यादा अच्छी तरह से जानते हैं और उसको बहुत भी निभाते भी हैं और जो इन्होंने नारा हम लगाया था हिमा चला उनसेल जब इनकी सरकार बन गई तो उसके कोई चर्चा तक नहीं है कहिं कोई एक इंच जगह नहीं दिखा सकें जिसको यह बता सकें कि उसके कारण यह कह सकते हैं कि हम तो तथ्वों के आधार पर चार शीट बनाई है हमने लिए से हम साबीत कर सकत है में एक छोटा से एक्जामपल देता हूं जे शिराब बहुत अर्से से जो है वो हिमचल प्रदेश में डिफरेंट लाइसेंसिस के अधार पर बिकती थी जे इन्हों जब हमने मांग विधान सभा में ये कुछ और करने वाले थे वहां पर प्रफेसर प्रेयम कुमार धुमजी ने विश्य उठाया जे तो इन्होंने जो रिटेल की थी शिराब बिकरी वो तो एडिटीज रख दी लेकिन फिर इनको अपना जो है माफिया खड़ा करना था उसके अंदर फिर प्राइवेट होलसेलर बना दिये हैं जे लेकिन और उनको जो है काम दिया जा रहा है वो सारे माफिया वो पंजाब से बाहर के लोग जो है वो यहां पर आकर के माफिया चला रहे हैं जे सुरेज जी लेकिन सरकार के मंतरी है मुकेश अगनोतरी उनका ये मानना उनका ये कहना है कि इसमें सरकार को 400 करोर का राज्य को फाइदा हुआ है मैं समझता हूँ कि वो अभी बजट आना है जे उसमें वो बताएंगे और अगर ये उस तरह की जो है चीज बताते हैं तो हम जो डिमांड पर होगा इस वर पायर्टीज में उसमें देंगे उसमें डिसकेशन करेंगे लेकिन बहार से लोग आकर के आप जो हमाचर प्रदेश की शिराब बनाने वाली फैक्टरी है उन्ना में महत्पूर में जो देसी शिराब बनाती है उसको भी प्रेशिराइज किया जा रहा है कि आप पर्ट प्रकार को देते हैं किसका दवाब है किसका प्रेशर की बात कर रहें दवाब की बात कर रहें कौन दवाब डाल रहा है क्योंकि इस देखिए मुक्षा मंत्री जी और कुछ उनके जो हैं चुने हुए मंत्री हैं यह वह सब जो है वह इस परकार की चीजें जो हैं कर रहे हैं और पंजाब के कुछ लोगों के साथ जो हैं उनके समन्द हैं और हिमाचर परदेश में इस परकार के माफिया जो हैं वो होलसेलर्स खड़े कर रहे हैं जे उस कॉर्पोरिशर में चार सो क्रोड का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है वहां तो मिरे खाल में जो है वो जो ब्रां बेचना चाहता है उसको पहले जो है वो सेवा करनी पड़ती है उन अथार्टिस की जो इसमें इन्वार्वड हैं अगर वो नहीं करते हैं तो उनको माल जो है वो नहीं बेच सकते हैं जे तो सरकार की तरफ से यह जूट कहा जा रहा है क्या जूट जूटी बात कही जा रही अनिया था जो है वो हिमाचर प्रदेश को 400 क्रोड की जो है वो बढ़ोतरी केवल मातर अगर L1 के कारण हुई है तो ये फिर तो उनको जो है हमको पीड़ थबतवानी पड़ेगी जैकि ऐसा जो है वो 400 क्रोड का आंकड़ा कहां से लाए हैं ये मुझे नहीं मालूम जे सुरेज जी दूसरा अपने बात की ड्रक्स की बात की क्या राज्य में सही में ड्रक्स की समस्या है या फिर कॉंग्रेस सरकार कह रही है कि उन्होंने ड्रक्स की जो समस्या है इसको दूर करने के लिए सकती से पुलिस ने परशासन ने काम किया है जिस तरह से बात कही जा यह जिस तरह से बदनाम किया जा रहा है हिमाचल को जादा बदनाम किया जा रहा है रक्स की कोई बड़ी समस्या जो हिमाचल में नहीं है मैं समझता हूँ कि ये मुक्षा मंत्री जी और हिमाचल प्रदेश की सरकार हर एक चीज़ को जो है वो लाइटली लेने की कोशिश करते हैं और ये दिखाने के कोशिश करते हैं कि यहां ये समस्या जी नहीं है आप बहुत सारे जो है वो एंग्योज की और ऐसी रिपोर्ट्स हैं जिसमें शिमला जैसे शहर को जो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है इस फुल शहर है इसको हिंदूस्तान के जो छोटे शहर हैं उन पंजाब के एस पी की जो रिपोर्ट दाखिल हुई है हाई कोट में वो ये कहते हैं कि ये सारा हिमाचल प्रदेश से पंजाब में आ रहा है और मुकेश अगनी होतरी जी के अपने विदान सभाक शेतर में बहुत बड़ा एजिटेशन नशक होरी को लेकर के जो है वहां प ये खुद भी इननोंने इस बात को माना है कि वहां पर जो है इस परकार की चीजस बिकती है वो पंजाब से आती है यह मैं होती है ये तो इनका विश्य है कि अगर बाहर से आती है तो उसको रोकें लेकिन इसी परकार से आज कल देख रह rating यहां आज कल जो है वह बहुत मात सब्सक्राइब करने लेकिन नशाखुरी में हिमाचल बंद्राम होता जा रहा है बहुत गंभीर समस्या भी है हिमाचल के लिए लेकिन सरकार कहती है सरकार के मंत्री कहते हैं कि अगर समस्या है तो वे पक्ष को सही रोल अदा करना चाहिए सरकार का साथ देना चाहिए इस समस्या को ताकि युवा जो है हिमाचल का युवा जो है उसको नशे से दूर रखा जा सके कार्वाय करें देखे इस बारे में हमने बिरोद किया इनका ये इस पर जो है वह और जसमें विपक्ष की आफशकता है इनको हमारी आशकता है जिस्थानिय विधायकों के जरूरत पड़ती है कभी भी किसी भार्तिय जंदा पार्टी के कारे करता है या विधायक नहीं किया है हमेशा इनका जो है वह साथ देने को सायोग करने को तयार है लेकिन हिमाचल परदेश देव भूमी कहलाता है अगर विपक्ष की भूमी का देखी जाए सुरेज जी आपने ये कहा जाए कि कॉंग्रेस सवाल उठाती है कि भारतिय जंदा पार्टी जो है सही से विपक्ष की भूमी का भी नहीं निभाप आई है लेकिन आप कैसे देखते हैं विपक्ष के रोल को विपक्ष में बैठ क कैसे आप अपने रोल को आपने जो रोल अदा किया विपक्ष ने जो रोल अदा किया उसको कैसे आगता है हमने डे वन से बिलकुल जो है वो कंस्ट्रक्टिब अपोजिशन की है हिमाचल प्रदेश में जे चाहे बिधान सभा हो अत्वा बिधान सभा के बाहर हो हमने कोई इस जो केवलमात्र किसी Emotion के कारण जो है राजनीती करने के लिए किया हो हमने मुद्दों के आधार पर इनको आगा हा करने की कोशिश की हो हुध्य है बहार भी हमने मंदस तर से जिला फ्र पर प्रदेश तर के कारेकरम आधार बना करके किये हैं और या झांटा कुमार जी सारे प्रदेश में रैलियांग परता विद्धान सभां बिदद रिकॉरड तो जो भी प्रदेश के जवलंत मुद्दे हैं समस्याएं हैं उनको लेकर के कोई भी नोटिस कोई भी चर्चा किसी प्रकार का ध्यानाकर्शन प्रस्ताब सब कुछ जो है वो अपोजिशन के तौर पर भारतिय जनता पार्टी ने किया है हाँ इनको गलत ये लगता है कि डेव वन से ही हमने विधान सभा में ये कहा है कि माननीय मुख्या मंतरी जी केंदरी ये स्टील मिनिस्टर है रहते हुए रष्टाचार करते रहे हैं इसके उपर जो है छानबीन होनी चाहिए केस बनना चाहिए उसके कारण जो है वो इनको चाहते ही नहीं कि मत चर्चा करें कि आपने देखा होगा कि पीधान सभा का सेशन तए करती है कैबिनेट उसके तीन चार दिन में मुख्या मंतरी जी कोई ना कोई बियान इस परकार के दे देते हैं जिसमें जो है वह किसी ना किसी बिधायक को एटेक कर देंगे अब कोई विधायक दुकान चलाता था, वहाँ पर वो बहुत सारा समान बेशता था, कर्याने के दुकान करता था, आज वो पांच वार का विधायक जो है पांच वार तुना गया है लगातार, बिना एक वार भी हारे बिना, और एक अच्छनसी भी बदली गई, उसकी तब भ इता है, उसके बारे में जो है वो टिपनी करेंगे, कहीं आप जो है वो टिपनी करेंगे, कि भारतिये जन्ता पार्टी के विधायक तो सिर्फ टीएडिये के लिए जो है करते हैं, यह अपने विधायकों की कारगुजारी बताएं, कोई उनका क्वेस्टन बताएं, कोई उ अकायदा अपोजिशन जो है वो विधान सहभवी भी कर रहे हैं कर दिस्ट्रक्टिव कर रहे हैं हम की है और नो किए और सबीड है सबीट के बढूल टरीके से जो है डर लगता है और सपने भी जो है बारतिय जंता पार्टी के निताओं को वीर भदर सिंग के ही आते हैं लेकि ये तो मुझे लगता है कि जो सपने आते हैं वो उनी को आते हैं क्योंकि उनको रोजाना जो है वो बीर बदर सिंग जी के पूजा करनी होती है भारतिय जनता पार्टी ने जो है वो बीर बदर सिंग जी हो या कॉल सिंग जी हो या कोई और हो उससे हमें जो है वो कोई मतलब नहीं है भारतिय जनता पार्टी अपनी नीतियों के अधार पर अपने निताओं के काम के अधार पर आपने जो हैं वो क्याडर है उनके आधार पर जो हैं विजईdy होती है काम भी करती है इसलिए बीर भदर सिंग जी जो है वो कुछ करें वो अच्छा काम करेंगे तो प्रदेश की जंता का nhất होगा अगर वो वो केवल मातर है वो अपने cases में उल्जेवे जैसे आजकल कर रहे हैं तो उस बरकार का काम करेंगे तो हिमचल प्रदेश जो है वो किस दिशा में जाएगा यह कहना जो है वो संभब नहीं है